हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel triple C computer classes में। ये है part two, chapter one, introduction to computer. हम आपको इसमें बताएंगे कि Computer क्या होता है, Computer के बारे में बताएंगे और Computer के पार्ट्स के बारे में बताएंगे, Computer के सॉफ्टवेयर क्या होते हैं, Computer के हार्डवेयर क्या होते हैं और कुछ वन लाइनर शॉर्ट नोट्स भी हम आपको इसमें बताएंगे। तो चलिए जान लेते हैं Computer क्या होता है। What is a computer? A computer is an electronic machine that accepts information, data, process it according to the specific instruction and provide the result a new information. Hindi में समझते हैं इसका मतलब क्या है। Computer एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो अपनी मेमोरी में मौजूद निर्देशों के अनुसार काम करता है। यह डेटा को ग्रहण करता है, नियमों के अनुसार प्रोसेस करके परिणाम या रिजल्ट देता है। तो हमने जान लिया कि Computer क्या है। अब चलिए जानते हैं हम Computer के पार्ट्स क्या हैं। आपको स्क्रीन पे जो चित्र दिख रहे हैं ये सब Computer के पार्ट हैं। इनको मिलाकर ही एक Computer तैयार होता है। चलिए जान लेते हैं सीपीयू क्या होता है। सीपीयू एक सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है जो Computer का एक मुख्य हिस्सा होता है। इसे हम Computer का मस्तिष्क भी कहते हैं। माउस, माउस एक पॉइंटर डिवाइस है जिससे हम इनपुट देते हैं। कीबोर्ड, कीबोर्ड भी एक इनपुट डिवाइस है जिससे हम नंबर्स और अल्फ़ाबेट्स के फॉर्म में इनपुट्स देते हैं। स्पीकर, स्पीकर एक आउटपुट डिवाइस है जो कि गाने सुनने में या किसी भी प्रकार का साउंड सुनने में प्रयोग करते हैं। पेन ड्राइव, पेन ड्राइव एक ऐसा डिवाइस है जिसमें कि हम सॉफ्ट फॉर्म में डेटा को स्टोर कर सकते हैं और easily one place to another place carry कर सकते हैं। प्रिंटर, प्रिंटर हमारा एक आउटपुट डिवाइस है जिसमें हम, जिसे हम कलर प्रिंटिंग या सॉफ्ट, सॉफ्ट डाटा को हार्ड कॉपी में बदलने के लिए इस्तेमाल करते हैं। स्कैनर, स्कैनर एक ऐसी डिवाइस है जिसमें हम किसी भी हार्ड कॉपी या हार्ड डेटा को स्कैन करके सॉफ्ट कॉपी में बदलते हैं। मॉनिटर, मॉनिटर हमारा दिखने में एक टीवी जैसा लगता है जो कि Computer का आउटपुट स्क्रीन या आउटपुट फॉर्म में टेक्स्ट हमें दर्शाता है।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं शॉर्ट नोट वन लाइनर। पहला पॉइंट, Computer का आविष्कार इन्वेंशन सन 1822 में हुआ था। दूसरा पॉइंट, सबसे पहला Computer मैकेनिकल Computer था जो चार्ल्स बेबेज ने बनाया था। तीसरा पॉइंट, सुपर Computer सबसे तेज, सबसे बड़ा और सबसे महंगा Computer है। अगला पॉइंट, प्रथम या फर्स्ट पूर्ण इलेक्ट्रॉनिक Computer का नाम इनलेस है।
अगला पॉइंट, भारत के सबसे पहले सुपर Computer का नाम परम एट ज़ीरो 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 है। अगला पॉइंट, माउस सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली पॉइंटिंग डिवाइस है। अगला पॉइंट, Computer द्वारा प्रदान किए गए परिणाम को आउटपुट कहा जाता है। अगला पॉइंट, सीपीयू को Computer का मस्तिष्क ब्रेन कहा जाता है। अगला पॉइंट, प्रिंटर द्वारा प्रदान किया गया आउटपुट को हार्ड कॉपी कहा जाता है।
अगला पॉइंट, प्रथम फर्स्ट माइक्रो प्रोसेसर का नाम इंटेल 4004 है। अगला पॉइंट, प्रिंटर की गति को पीपीएम में मापा जाता है। अगला point, electronic card reader, optical mark reader, touch screen इत्यादि इनपुट डिवाइस हैं। अगला पॉइंट, डाटा को प्रिंट कराना आउटपुट डिवाइस द्वारा संभव है। अगला पॉइंट, डिजिटल और एनालॉग का मिश्रण या मिक्सचर ही हाइब्रिड Computer कहलाता है। अगला पॉइंट, मेन फ्रेम Computer का इस्तेमाल रेलवे आरक्षण केंद्र, रेलवे रिजर्वेशन के सेंटर में किया जाता है। अगला पॉइंट, माउस एक इनपुट डिवाइस है। अगला पॉइंट, माइक्रोसॉफ्ट विंडो का आविष्कार Computer की फोर्थ जनरेशन में हुआ था। अगला पॉइंट, वर्तमान पीढ़ी या करंट जनरेशन के Computer में एआई मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का प्रयोग किया जाता है। अगला पॉइंट, बाइनरी अंक के समूह या ग्रुप ऑफ बाइनरी डिजिट्स को निब्बल कहा जाता है। अगला पॉइंट, हेनरी एडवर्ड रॉबर्ट ने व्यावसायिक रूप से सफल personal computer first commercial successful personal computer को 1974 में आविष्कार किया था।
तो ये थे कुछ वन लाइनर शॉर्ट नोट। अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.